आज हम उपवास की चटनी बनाएंगे उपवास के चटनी बनती है उसके लिए हमें धनिया एक कब धनिया एक गेड़ जीरा हरी मिर्ची के तुकड़े निम्बू नमक और थोड़े से सिखे हुए मुमफली की दाने इन सब चीजों की आवशक था हमें उपवास की चटनी के लिए होगी अब हम इन सब चीजों को मिक्सर में पीस लेंगे सब से धनिया डालेंगे सुए जीरा दो तिन हरी मिर्ची के तुकड़े तुकड़े अधा निम्बू मुमफली की दाने और अधा निम्बू निचो एंगे उसमें सुए अधा अनुसाद चटनी में थोड़े सी चीनी डानेंगे इसमें मिक्सर में अच्छा से इसके बारिक कर डाने लेगे जटनी तयार है उरन की हाँ, आजहात हूआ है।